Hello everyone, welcome back to the channel. तो फ्रेंड, अगर आप एक इलेक्ट्रिक गाड़ी लेने की सोच रहे हो तो इस टाइम सिर्फ आपके पास दो ही ऑप्शन है इलेक्ट्रिक गाड़ी लेने के लिए। एक है nexon ev, दूसरी है Mahindra XUV400। लेकिन दोनों गाड़ियों में से आपके लिए कौन सी गाड़ी बेहतर रहने वाली है, किस गाड़ी के अंदर हमें जो पावर है वो अच्छी मिलती है, किस गाड़ी के अंदर हमें जो फीचर्स है वो अच्छे मिलते हैं, किस गाड़ी के अंदर हमें जो माइलेज है वो अच्छी मिलती है, दोनों गाड़ियों की क्या रेंज रहने वाली है, उसके साथ ही दोनों गाड़ियों के अंदर हमें कितना स्पेस मिलने वाला है एंड दोनों गाड़ियों के अंदर हमें जो फीचर्स है वो कौन कौन से मिलने वाले हैं, उसके साथ ही दोनों गाड़ियों की जो प्राइस है उसके अंदर कितना फ़र्क रहने वाला है एंड प्राइस के हिसाब से हमें कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए कौन सी नहीं, इन सभी बातों के बारे में आज हम डिटेल के अंदर बात करने वाले हैं। तो अगर आप इन दोनों गाड़ियों का comparison देखना चाहते हो एंड अगर आप देखना चाहते हो भी इन दोनों गाड़ियों में से आपके लिए कौन सी गाड़ी बेहतर रहेगी, तो आप इस वीडियो को पूरी देखना। तो अगर सबसे पहले बात की जाए दोनों गाड़ियों में मिलने वाली रेंज की, तो दोनों गाड़ियों के अंदर हमें अलग अलग रेंज देखने को मिलती है। XUV400 के अंदर हमें दो मोटर्स देखने को मिलती हैं जो कि रहने वाली है 34 किलो वोट की एंड 39 किलो वोट की। 34 किलो वोट की जो बैटरी है वो 375 किलोमीटर की जो रेंज है वो निकालती है। वहीं जो 39 किलोमीटर की बैटरी है वो 456 किलोमीटर की जो रेंज है वो निकालती है। वहीं अगर बात की जाए ना नेक्सन की, तो नेक्सन के अंदर भी हमें दो मोटर देखने को मिल जाती है। एक रहने वाली है 30 किलो वोट की, दूसरी रहने वाली है 40 किलो वोट की। 30 किलो वोट की जो बैटरी है वो 312 किलोमीटर की जो रेंज है वो निकालती है एंड जो 40 किलोमीटर की जो बैटरी है वो चार सौ तिरपन किलोमीटर की जो रेंज है वो निकालती है। एंड जो दोनों बैटरीज हैं एंड जो दोनों की पावर है वो अलग अलग है, लेकिन जो दोनों के टॉप एंड मॉडल है उनके अंदर हमें सिर्फ 3 किलोमीटर का जो हेर फेर है वो देखने मिलेगा। लेकिन इसका जो सिंपल वाले वेरिएंट है दूसरे वाले, उनके अंदर में 60 किलोमीटर की जो रेंज का फ़र्क है वो देखने को मिल जाएगा। दोनों गाड़ियों में अगर बात की जाए तो जो XUV400 है वो नेक्सन से थोड़ी सी बड़ी रहने वाली है। अगर हम दोनों गाड़ियों की अगर हम लेंथ को छोड़ के विड्थ और हाइट देखें तो दोनों गाड़ियों में हमें कुछ ज़्यादा फ़र्क देखने को नहीं मिलेगा। दोनों गाड़ियों की जो विड्थ है और, और साथ ही जो दोनों गाड़ियों की हाइट है वो दोनों ही ज़्यादातर सेम है। लेकिन अगर बात की जाए ना लेंथ की, तो जो लेंथ है वो हमें XUV400 के अंदर दो सौ सात एम एम ज़्यादा देखने को मिलती है। दो सौ सात एम एम का मतलब है अभी हमें जो बूट स्पेस है वो हमें XUV400 में ज़्यादा देखने को मिलेगा एंड जो अंदर से इंटीरियर का स्पेस है वो भी हमें XUV400 के अंदर में ज़्यादा देखने को मिलेगा। XUV400 Nexon से दो सौ सात एम एम बड़ी रहने वाली है। एंड अगर आप दोनों गाड़ियों को खड़े हुए भी देखोगे तब भी आपको लगेगा कि जो XUV400 है वो नेक्सन से थोड़ी सी बड़ी रहने वाली है। वैसे तो XUV400 और नेक्सन के टॉप एंड मॉडल के अंदर में जो मोटर है और जो बैटरी है वो हमें सेम ही देखने को मिलती है एंड दोनों की जो पावर इनपुट है और साथ ही दोनों के अंदर हमें जो रेंज है वो भी सेम देखने मिलती है। लेकिन अगर बात की जाए ना पावर और फन की, तो वो हमें XUV400 के अंदर ज़्यादा देखने मिलेगा जब हम XUV400 चलाएंगे। एंड अभी तक मैंने जितनी भी वीडियो देखी है उन सभी मैंने एक ही चीज़ पाई है भी जिन्होंने नेक्सन चलाने के बाद XUV400 चलाई है उनको यही लगा है कि जो XUV400 का इनिशियल पिक है वो, वो नेक्सन से काफ़ी ज़्यादा है। वैसे देखो यार, अभी तक दोनों गाड़ियों की जो Drag race है वो नहीं हुई है, लेकिन सभी ये बात कहते हैं भी हमें जो XUV400 के अंदर जो पावर है वो ज़्यादा देखने मिलती है। बाकी दोनों गाड़ियों के अंदर हमें जो स्पोर्ट्स मोड है वो मिल जाता है, लेकिन XUV400 के अंदर हमें फन, फास्ट और फेयरलेस ये तीन मोड देखने मिलते हैं। एंड तीनों मोडों के अंदर जो टॉप स्पीड है, जो पावर है और साथ ही जो एक्सेलरेशन है वो भी अलग अलग है, जिस कारण जो गाड़ी के अंदर एक फन है वो भी हमें काफ़ी अच्छा मिलता है। एंड तीनों मोड के अंदर जब हम गाड़ी को चलाएंगे उससे जो गाड़ी की बैटरी है वो भी उसी हिसाब से डाउन होगी और चार्ज होगी। एंड जो गाड़ी के अंदर फन है वो भी हमें अलग अलग ही मिलने वाला है। दोनों गाड़ियों के अंदर हमें जो फास्ट चार्जर है एंड जो डीसी का फास्ट चार्जर है, जो सिंपल चार्जर है, जो 15 वोल्ट है, 7.2 किलो वोल्ट वाला, 3.3 किलो वोल्ट है, ये सभी चार्जर हमें दोनों गाड़ियों में देखने को मिल जाते हैं। लेकिन अगर हम सबसे पहले बात की जाए फास्ट चार्जर की, तो XUV400 के अंदर जो फास्ट चार्जर है वो गाड़ी को 0 से 80% 50 मिनट के अंदर करेगा। वही जो प्राइम वाला मॉडल है वो 0 से 80 60 मिनट में करेगा। जो मैक्स वाला मॉडल है वो 0 से 80 56 मिनट में करेगा। उसके साथ ही अगर बात की जाए 7.2 किलो वोल्ट वाले चार्जर की, तो XUV400 जो इस चार्जर चार्ज होगी वो 6.5 घंटे के अंदर फुल चार्ज हो जाएगी। वही प्राइम के अंदर में जो बैटरी है वो थोड़ी छोटी मिलती है, जिस कारण ये गाड़ी 5 घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी। एंड जो मैक्स है उसके अंदर में जो बैटरी है वो बड़ी मिलती है, जो मैक्स है वो भी 6 घंटे में फुल चार्ज हो जाएगी। लेकिन अगर हम दोनों गाड़ियों को सिंपल चार्जर से चार्ज करते हैं 3.3 किलो वोल्ट वाले चार्जर से, एसी चार्जर घर पर, तो जो XUV400 है वो 13 घंटे में फुल चार्ज होगी। वहीं प्राइम के अंदर हमें जो बैटरी है वो थोड़ी छोटी मिलती है, जिस कारण ये गाड़ी फुल चार्ज 8 घंटे में या फिर कुम है 8.5 घंटे में ये गाड़ी फुल चार्ज हो जाएगी। वहीं अगर बात की जाए ना मैक्स की, तो जो मैक्स के अंदर हमें चार्जिंग टाइम है वो हमें 15 घंटे का मिलता है। तो अगर एक हिसाब देखा जाए, अगर आपने अपनी गाड़ी को कहीं भी सिंपल चार्ज लगाया तो आपकी गाड़ी XUV400 से 2 घंटे ज़्यादा टाइम लगाएगी। एंड अगर आपके पास XUV400 है तो आपकी गाड़ी 2 घंटे पहले ही फुल चार्ज हो जाएगी टाटा नेक्सन से। वैसे तो दोनों गाड़ियों के बेस मॉडल के अंदर में जो फीचर्स है वो सेम मिलते हैं। दोनों गाड़ियों का जो मिड वेरिएंट है उनके अंदर भी हमें जो फीचर्स है वो सेम मिलते हैं। हाँ, हल्का फुल्का जो रेंज के अंदर फ़र्क रहने वाला है सिर्फ वही रहने वाला है, एंड बैटरी के अंदर जो फ़र्क है वो रहने वाला है। लेकिन अगर बात की जाए टॉप एंड मॉडल की, तो टॉप एंड मॉडल के अंदर हमें जो बैटरी और रेंज है वो सेम ही देखने मिल जाती है। लेकिन अगर बात की जाए ना फीचर्स की, तो फीचर्स में दोनों गाड़ियों के अंदर हमें ज़मीन आसमान का फ़र्क देखने को मिलेगा। बेसिक फीचर्स तो हमें दोनों गाड़ियों में सेम ही मिलने वाले हैं, लेकिन अगर बात की जाए Tata Nexon Ev Max की, तो Tata Nexon Ev Max के अंदर हमें जो फीचर्स है वो काफ़ी ज़्यादा देखने मिलेंगे। लेकिन अगर वहीं बात की जाए XUV400 की, तो XUV400 के अंदर हमें सिर्फ 4 स्पीकर मिलेंगे, एनालॉग हमें इसके अंदर जो क्लस्टर है वो मिलने वाला है, एंड इसके चारों डिस्प्ले हमें देखने मिल जाएंगे। लेकिन वहीं अगर बात की जाए टाटा नेक्सन की, तो टाटा नेक्सन के अंदर हमें 8 स्पीकर मिलने वाले हैं, एंड इस गाड़ी के अंदर हमें जो डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो देखने मिल जाएगा। एयर प्यूरीफायर हमें इस गाड़ी के अंदर देखने मिल जाएगा, एंड टायर प्रेशर सिस्टम भी हमें इसके अंदर मिलने वाला है। उसके साथ ही हमें इस गाड़ी के अंदर काफ़ी सारे जो फीचर्स है वो देखने मिल जाएंगे, जैसे हमें इसके अंदर जो वेंटिलेटेड सीट है वो भी देखने मिल जाएंगी, एंड रियर एसी वेंट्स भी हमें इस गाड़ी के अंदर देखने मिलेंगे। तो अगर, अगर फीचर वाइज बात की जाए तो हमें जो Tata Nexon Ev Max है उसके अंदर में जो फीचर्स है वो काफ़ी भर भर के मिलने वाले हैं।
एंड लास्ट में अगर बात की जाए ना तो वो मेन आता है प्राइस भी, दोनों गाड़ियों की जो प्राइस है वो क्या रहने वाली है, दोनों गाड़ियों के अंदर हमें जो वेरिएंट्स है वो कौन कौन से मिलने वाले हैं। तो अगर सबसे पहले स्टार्ट किया जाए एक्स वी फोर डबल ओ से, तो एक्स वी फोर डबल ओ के अंदर हमें तीन वेरिएंट देखने मिल जाएंगे। एंड इस गाड़ी के जो एक्शन प्राइस है वो सोलह लाख से उन्नीस लाख रुपए के बीच रहने वाला है। वहीं नेक्सन के अंदर हमें दो मॉडल देखने मिल जाते हैं, प्राइम और मैक्स। प्राइम की जो स्टार्टिंग प्राइस है वो साढ़े चौदह लाख से सतारह लाख बीस हज़ार रुपये है। वही जो मैक्स की स्टार्टिंग प्राइस है वो साढ़े सोलह लाख से उन्नीस लाख रुपये का है। लेकिन अगर बात की जाए ना दोनों गाड़ियों के प्राइस रेंज में एंड रेंज के अंदर, तो जिसका बजट थोड़ा कम है वो Tata Nexon Ev prime की तरफ जा सकता है। उसके अंदर में तीन सौ बारह किलोमीटर की जो रेंज है वो देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर आप अपना हल्का सा बजट बढ़ाएंगे, यानी अगर आप अपने बजट में डेढ़ लाख रुपए ज़्यादा एक्स्ट्रा देंगे, तो वहीं पर आप जो एक्स वी फोर डबल ओ का मॉडल है वो ले सकते हैं, बेस मॉडल, जिसके अंदर हमें तीन सौ पचहत्तर किलोमीटर की जो रेंज है वो देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर वहीं पर बात की जाए ना, अगर आप सोलह लाख रुपए डालने के बाद अगर आप उसमें पचास हज़ार रुपये और ऐड करोगे तो आपको Tata Nexon Ev max का जो बेसर मॉडल है वो देखने मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको चार सौ तिरपन किलोमीटर की जो रेंज है वो देखने मिल जाएगी। एंड ये एक्स वी फोर डबल ओ से सेवेंटी एट किलोमीटर जो रेंज है उसकी ज़्यादा रहने वाली है। तो अगर बात की जाए ना वैल्यू फॉर मनी की, तो दोनों गाड़ियों के अंदर हमें जो फीचर्स हैं उनके अंदर में ज़मीन आसमान का फ़र्क देखने मिल जाएगा। टाटा नेक्सन के अंदर में जो फीचर्स है वो काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। एंड अगर बात की जाए ना मेन प्राइस की, तो आप सोलह लाख रुपए अगर आप एक्स वी फोर डबल ओ के दोगे, वहीं पर आप पचास हज़ार रुपये ज़्यादा डालकर आप रेंज भी ज़्यादा ले सकते हो, फीचर भी आप ज़्यादा ले सकते हो। एंड अगर बात की जाए ना आउटलेट्स की, चार्जिंग की, तो हम ये बात सभी जानते हैं जो टाटा के आउटलेट्स है चार्जिंग वाले वो हमें हर एक पेट्रोल पंप पर देखने मिल जाएंगे। लेकिन अगर वहीं बात की जाए महिंद्रा की, तो महिंद्रा के जो आउटलेट्स है चार्जिंग वाले वो काफ़ी कम है। तो अगर आप इस टाइम एक वैल्यू फॉर मनी गाड़ी लेने की सोच रहे हो तो आप Tata Nexon Ev max या फिर प्राइम की तरफ जा सकते हो। इन दोनों गाड़ियों के अंदर आपको जो चार्जिंग रेंज है वो भी अच्छी देखने को मिल जाएगी। जो इन दोनों गाड़ियों की प्राइस है वो भी काफ़ी अच्छी रखी गई है। एंड दोनों गाड़ियों पर जो सब्सिडी है वो एंड दोनों गाड़ियों पर जो सब्सिडी है वो भी आपको अच्छी देखने को मिल जाएगी। अगर आप सिंपल सा ही से हिसाब लगाओ, आप सिंपल सा एक हिसाब ही लगा सकते हो भी अगर आपको पचास हज़ार रुपये ज़्यादा देने पर अगर आपको सेवेंटी एट किलोमीटर ज़्यादा देखने में ज़्यादा पचास हज़ार रुपये ज़्यादा देने पर अगर आपको अस्सी किलोमीटर की रेंज ज़्यादा मिले तो आपको और क्या चाहिए। बाकी फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।